हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज हम बात करने वाले हैं Fino Payment Bank के बारे में। यहाँ पे मैं आपको कुछ बहुत ही एक्सक्लूसिव जानकारी देने वाली हूँ Fino Payment Bank के बारे में, और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इसका कमीशन स्ट्रक्चर क्या है, किस तरह से आप पेमेंट बैंक से जुड़ सकते हैं, इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं और आप अपने ग्राहक को क्या-क्या सुविधाएं दे सकते हैं अगर आप Fino Payment Bank से जुड़ते हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो भी भाई ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं उनको Fino Payment Bank की आईडी ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें सुविधाएं ही इतनी अच्छी हैं कि ग्राहक भी आपसे खुश होगा, साथ ही साथ आपकी earning भी काफ़ी ज़्यादा होगी। आप चाहें तो रिटेलर आईडी ले सकते हैं या फिर डिस्ट्रीब्यूटर या फिर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर आईडी भी ले सकते हैं। आईडी कैसे लेनी है मैं आपको आगे बताऊंगी। सबसे पहले एक अच्छी खबर देती हूँ, Fino Payment Bank अब शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स में काउंट होता है। शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का मतलब ये होता है कि जो भी बैंक्स या पेमेंट सिस्टम आरबीआई के गाइडलाइंस को कम्प्लीटली फॉलो करती है उनको आरबीआई ये दर्जा देती है कि वो अब शेड्यूल्ड बैंक के अं-, अंतर्गत आएगी। तो ये वो डॉक्यूमेंट है जहाँ पे 22 फरवरी को आरबीआई ने जारी करके बताया था कि अब Fino Payment Bank भी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के अंतर्गत आएगा। अब अगर हम बात करें यहाँ पे सर्विसेज की, तो सर्विसेज भी काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी अच्छी मिलती हैं इसमें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं पेमेंट के बारे में, तो पेमेंट सिस्टम के अंदर इसमें आप रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं और मनी ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। किसी भी तरह का रिचार्ज हो, चाहे वो मोबाइल रिचार्ज हो, डीटीएच रिचार्ज हो, आप इसके अंदर कर सकते हैं। पानी का बिल भरना हो, गैस का बिल भरना हो, वो भी आप कर सकते हैं। और अगर बात करें मनी ट्रांसफ़र की, तो डोमेस्टिक या इंटरनेशनल कोई भी मनी ट्रांसफ़र इसके ज़रिए आराम से किया जा सकता है। अगर हम बात करें अकाउंट्स की, तो यहाँ पे आप सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। सेविंग अकाउंट के अंदर बहुत सारे तरह के अकाउंट्स हैं, जैसे कि Shubh saving account, Pratham saving account, salary account, Suvidha account, PMJDY account, Bhavishya saving account और जन सेविंग अकाउंट। हर इस तरह के अकाउंट की अपनी अपनी फैसिलिटीज़ होती हैं और इसमें गवर्नमेंट एक्सक्लूसिवली कुछ बेनिफिट्स देते हैं इस तरह के अकाउंट में, तो इसीलिए ग्रामीण क्षेत्रों में ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता है। अगर बात करें करंट अकाउंट की, तो आप प्रगति करंट अकाउंट भी इसके अंदर खोल सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे aeps की, यानी आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम की, तो ये भी यहाँ पे बिल्कुल पॉसिबल है और यहाँ पे आप मनी ट्रांसफ़र तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ आपको माइक्रो एटीएम की भी सुविधा मिल जाती है।
तो सुविधाएँ तो काफ़ी ज़्यादा आप दे सकते हैं अपने ग्राहक को, लेकिन उससे पहले ये जानना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हमको इसमें कमीशन कितना मिलेगा। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे कमीशन स्ट्रक्चर दिखा देती हूँ। तो ये है कमीशन स्ट्रक्चर। यहाँ पे aeps और माइक्रो एटीएम दोनों का कमीशन स्ट्रक्चर सेम है और काफ़ी अच्छा है कमीशन स्ट्रक्चर। अगर थाउजेंड रुपीज़ होता है तो इसका कमीशन आपको मिलता है वन पॉइंट एट ज़ीरो यानी एक रुपये अस्सी पैसे। दो हज़ार रुपये तक के लिए आपको मिलता है तीन रुपये साठ पैसे, तीन हज़ार तक के ट्रांजैक्शन पे आपको मिलता है पाँच रुपये चालीस पैसे, चार हज़ार तक के ट्रांजैक्शन पे आपको मिलता है सात रुपये बीस पैसे और वहीं पाँच हज़ार के लिए आपको मिलता है नौ रुपये। तो जो यहाँ पे कमीशन दिया जा रहा है ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप करंट अकाउंट खोलते हैं तो आपको यहाँ पे सीधा ही पचपन रुपये का कमीशन मिल जाता है और सेविंग्स अकाउंट अगर आप खोलते हैं तो आपको पैंतीस रुपये तक का कमीशन आपके अकाउंट में मिल जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पे डॉक्यूमेंट की, तो अगर आप ये आईडी लेना चाहते हैं तो आपको इसके लिए देना होता है पैन, आधार, ईमेल और फ़ोन नंबर। आपकी स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है अभी नीचे फ्लैश हो रहा है जो, उस नंबर पे आप कांटेक्ट करें और वहाँ पे आपको सारी डॉक्यूमेंट्स अपनी देनी होगी। यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपको पेमेंट पहले नहीं करनी है, सबसे पहले आपको केवाईसी कराना है ये डॉक्यूमेंट्स देने के बाद, और उसके बाद ही आपको पेमेंट करनी होती है। ये सारी डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी ताकि आपको सुविधा हो जाए। लॉगिन करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि किस तरह से आपको आईडी लेनी है। तो केवाईसी डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगी ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन मैं आपको चार्जेस बता देती हूँ कि अगर आप रिटेलर आईडी लेना चाहते हैं तो आपको पेमेंट करनी होती है छः सौ रुपये की। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेना चाहते हैं तो आपको दस हज़ार रुपये की पेमेंट करनी होती है। डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेने का फ़ायदा ये होता है कि आपके नीचे बहुत सारे रिटेलर आईडी आप बना सकते हो और अगर वो काम करते हैं तो उसका कमीशन भी आपको मिलता है। अगर आप दस हज़ार रुपये नहीं खर्च करना चाहते हैं या नहीं खर्च कर पा रहे हैं तो आप ले सकते हैं बीस माइक्रो एटीएम और इस बीस माइक्रो एटीएम के साथ आपको डिस्ट्रीब्यूटर आईडी बिल्कुल फ्री मिल जाती है और अगर आप चाहें तो आप सुपर डिस्ट्रीब्यूटर आईडी भी ले सकते हैं। तो चलिए मैं अब आपको लॉगिन करके दिखा देती हूँ।
तो लॉगिन करने के लिए हमको आ जाना पड़ता है partner dot Fino payment bank dot in slash C M S login पे। और यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं यूज़र आईडी या फिर मर्चेंट आईडी एंटर करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे हमको ये डिटेल्स एंटर करनी होती है और इसके बाद हमसे मांगा जाता है ओटीपी। ओटीपी मांगने के बाद जैसे ही आप ओटीपी एंटर करेंगे आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा कि आप पासवर्ड एंटर करें। तो मैं ये सारी डिटेल पहले एंटर कर लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि डैशबोर्ड हमारा कैसा आता।
तो ये है हमारा डैशबोर्ड और यहाँ पे साइड में हमें जो टैब दिख रहा है यहाँ पे हमें सारी सर्विसेज अवेलेबल होती हैं।
यहाँ पे ही आपको माइक्रो एटीएम और aeps दोनों की सुविधा मिल जाएगी। अगर हम aeps पे देखते हैं तो यहाँ पे हमें लास्ट ट्रांजैक्शन से लेकर के फिंगरप्रिंट के थ्रू कैश विड्रॉल तक की सुविधा मिलती है। यहाँ पे हमने aeps के ज़रिए कितना ट्रांजैक्शन किया है ये भी हम आराम से चेक कर सकते हैं। और माइक्रो एटीएम के फ़ायदे तो आप सबको मालूम ही होंगे कि माइक्रो एटीएम ग्रामीण क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित होता है और इसके ज़रिए काफ़ी अच्छी खासी कमीशन आप कमा सकते हैं। तो ये थी सारी जानकारी Fino Payment Bank से रिलेटेड। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप रिटेलर आईडी, डिस्ट्रीब्यूटर आईडी या सुपर डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।